बाली क्या है? स्टीव जॉब्स क्या है? बाली की क्षमता के बारे में बताया गया है कि वो सामने वाले व्यक्ति की सभी शक्तियों को खींच लेता था। तो शत्रु कभी उससे जीत नहीं पाता था। कोई भी महान शत्रु हो, चाहे कितना ही शक्तिशाली हो, जब बाली के सामने वह आता था तो उसकी समस्त शक्तियों को खींच लेता था और स्वयं उसकी शक्ति प्लस सामने वाले की शक्ति मिलकर एक विशाल शक्ति का निर्माण होता था। तो शत्रु कभी उसके सामने आने की हिम्मत नहीं करता था। भगवान श्री राम ने भी उसका वध बड़ी चतुराई से किया था। वह उसके सामने नहीं आए और सुग्रीव को अपना राज्य दिलाने में सफल हुए। यही चीज़ हम स्टीव जॉब्स में देखते हैं कि उन्होंने दुनिया के सबसे बेहतरीन मॉडल को देखा और उनकी विशेषताओं को पहचाना और उन्होंने आसपास की चीज़ों को देखकर निर्णय लिया कि इससे बेहतर हो चीज़ हम क्या बना सकते हैं, जो वर्तमान में मौजूद है उससे बेहतर हम क्या बना सकते हैं। इसी के आधार पर उन्होंने आईफोन का आविष्कार किया। उन्होंने किसी बस में बैठे बैठे लोगों से सुना कि वो आईपॉड से या म्यूज़िक प्लेयर जो फिलिप्स का पहले बहुत चलता था, उससे गाने सुन रहे हैं और लोगों को, जापान के लोगों को गाना सुनना बहुत पसंद है उनके सफ़र में कहीं जाते हुए। फ्री समय का वो बहुत ही सदुपयोग कर लेते हैं तो वो उसका उपयोग गाने सुनने में या किसी अन्य चीज़ को सुनने में बिताते हैं। तो उनके मन में विचार आया कि जो वर्तमान में मौजूद जो ये ऑडियो प्लेयर है उससे बढ़िया मैं क्या बना सकता हूँ। उन्होंने ऐसी चीज़ का आविष्कार किया, आईफोन का, जिसमें गाने भी बेहिसाब सुन सकते हैं, वीडियो भी देख सकते हैं, बात भी कर सकते हैं, कोई अन्य कार्य कंप्यूटर का भी उसमें निपटा सकते हैं। तो यही विशेषता होती है महान लोगों की कि वो कुछ नया नहीं करते हैं, बल्कि वर्तमान में मौजूद चीज़ों में ही सुधार करके लोगों के सामने ऐसी चीज़ पेश करते हैं कि वह दुनिया के लिए बहुत ही आवश्यक हो जाती है। स्टीव जॉब्स के बाद कैसेट, सीडी, डीवीडी सब बेकार की वस्तुएँ हो गई। म्यूज़िक कंपनियाँ बर्बाद हो गई। म्यूज़िक ऑनलाइन मिलने लगा। एक युग परिवर्तन हुआ जिसने पुरानी चीज़ों को पीछे छोड़ दिया और नई चीज़ों को सामने पेश किया। यह विशेषता होती है कि वर्तमान में मौजूद समस्याओं को ही महान लोग अध्ययन करते हैं, देखते हैं और उसके बाद ऐसा आविष्कार करते हैं कि दुनिया चकित हो जाती है। उनसे पहले और उनसे बाद का युग अत्यंत भिन्न हो जाता है। तो सामने वाले की शक्ति को पढ़ो, उससे सीखो, प्रेरणा लो और उसके बाद स्वयं को इतना सबसे बेहतर प्रस्तुत करो कि दुनिया में आपका मुकाबला कोई नहीं कर सके। तो इसके लिए अन्वेषण की, अवलोकन की आवश्यकता होगी। आप चारों तरफ़ देखो और उनसे बेहतर बनने की कोशिश करो। यही सफलता का मूल मंत्र है, जिसे आज सभी महान लोग अपना रहे हैं। धन्यवाद।